हाँ जी, विजिबल है। चलिए तो शुरू करते हैं, फटाफट कर लेते हैं मई की जितने भी इंपॉर्टेंट स्कीम्स हैं बिना किसी देरी के। और शुरू करने से पहले एक बार फटाफट सेशन को कर दीजिए शेयर, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो वो कर दीजिए, ताकि आपकी एक भी एक एक भी आपका लेक्चर मिस ना हो। सारे आपके आरबीआई तक मैराथन चलने वाले हैं अलग अलग टीचर्स के, तो किसी का भी आपका मिस नहीं होना चाहिए। फटाफट सारे ही अपने प्लेटफॉर्म्स पर इसको शेयर कर दीजिए। बढ़ते हैं मई की तरफ। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना, हमने अभी अभी पिछले स्कीम्स में भी पढ़ा है कि किस तरीके से हम जेनेरिक मेडिसिन को यहाँ पर प्रमोट करने की बात कर रहे हैं, राइट। अब यहाँ पर अलग अलग कंट्रीज के साथ इंक्लूडिंग पनामा, नाइजीरिया, यूक्रेडोर, इनके साथ साथ हमने जो है कुछ डिस्कशंस करे हैं ताकि जनरल मेडिसिन को, जेनरिक मेडिसिन को हम कैसे प्रमोट कर सकते हैं। मैं इसको दोबारा नहीं पढ़ूंगी, ये वही सारी चीज़ें हैं जो हम पिछले, अब पता है स्कीम्स का क्या होता है, स्कीम्स ना कभी भी ऐसे नहीं होती कि ये मई की स्कीम है, हो सकता है वो अप्रैल में अनाउंस हुई हो बट वो मई में फिर से रिपीट हुई हो, क्योंकि current affairs का यही होता है। Current affairs को हम ये नहीं बोल सकते कि ये आज का current अफेयर है। आज का current अफेयर हो सकता है अगले अगले महीने भी कुछ उसमें अपडेट हो जाए, या अगले महीने भी वो किसी भी कारण की वजह से न्यूज़ में रहे। जैसे मणिपुर वाला इशू है, मणिपुर वाले इशू को तीन महीने हो गए शायद, पर वो अभी भी न्यूज़ में रहता है, है कि नहीं न्यूज़ में? आप अभी भी गूगल करके देख लो, मणिपुर राइट्स डाल के देख लो, आज भी कुछ ना कुछ उस पर अपडेट चल रही होगी। तो हम ऐसे डिस्टिंक्शंस नहीं रख सकते हैं, बट ये हम कर चुके हैं, ठीक है। सो हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आयुष्मान भारत योजना। अगेन यहाँ पर आयुष्मान भारत योजना 30 अप्रैल को जो है यहाँ पर इसको हम आयुष्मान भारत दिवस सेलिब्रेट करते हैं। ये बेसिकली 2018 में शुरू हुई थी, ministry of health and family welfare के अंडर जो है ये ministry of family and health and family welfare के अंडर आता है। 2018 में शुरू हुई थी। एनएचए यानी नेशनल हेल्थ अथॉरिटी इसको इंप्लीमेंट करती है। यहाँ पर जितनी भी फैसिलिटीज़ हैं, चाहे प्राइमरी केयर हो, सेकेंडरी केयर हो, टर्शरी केयर हो, हर तरीके की केयर जो है यहाँ पर इंप्लीमेंट की जाती है। यहाँ पर this includes continued implementation of centrally sponsored schemes. अच्छा, यहाँ पर जो है बहुत सारी स्कीम्स इसके तहत आती हैं, जैसे for example senior citizen health insurance scheme, राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना, ये सारे, ठीक है। ओके, अब यहाँ पर जो है ये 40% जो भी एकदम मोस्ट वल्नरेबल है, जो भी पिछड़े हुए लोग हैं, जिनको हेल्थ सर्विसेज नहीं मिलती या फिर जो अफोर्ड नहीं कर सकते, उन लोगों के लिए ये स्पेशली लॉन्च की गई थी, ठीक है, राइट। सिक्सटी is to forty का यहाँ पर जो है फंडिंग है, सिक्सटी इज टू फोर्टी का फंडिंग है। और नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में अगर हम देखें तो नाइन्टी इज टू टेन का है, यानी नाइन्टी परसेंट नाइन्टी रुपीज़ जो है वो केंद्र सरकार, टेन टेन रुपी स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। और जो भी यूटीज हैं जिसमें लेजिस्लेचर नहीं है, यूनियन टेरिटरीज में जिनमें लेजिस्लेचर नहीं है, वहां पर हंड्रेड परसेंट फंडिंग जो है कौन करता है, आपका सेंट्रल गवर्नमेंट करता है। इसका नीड था, बहुत ज़्यादा नीड था आयुष्मान भारत का। आयुष्मान भारत ने सच में बहुत सारे लोगों की हेल्प की है। हॉस्पिटलाइजेशन की कॉस्ट जो है ना वो पिछले दस साल में तीन सौ परसेंट बढ़ गई है। अब एक आम आदमी मान लो जिसकी दस हज़ार तनख्वाह है, पंद्रह हज़ार तनख्वाह है, वो इतने महंगे इलाज नहीं करवा सकता। आजकल दस हज़ार में तो एक एम आर आई होती है जो उसकी पूरे महीने की क्या है, तनख्वाह है अगर आप किसी प्राइवेट हॉस्पिटल से करवाते हो तो। 300 परसेंट महंगाई बढ़ गई है अगर हम एक साल पिछले दस साल की बात करें हॉस्पिटलाइजेशन कॉस्ट की, ठीक है। तो ये ऐसी वाली स्कीम्स जो है बहुत मदद करती है। Budgetary allocation seven two zero zero crore. Next, national S C S T hub supporting S T S T entrepreneurship. अब इसके नाम से ही पता चल रहा है S C S T hub scheme, यानी जितने भी स्केड्यूल कास्ट और स्केड्यूल ट्राइब्स के लोग हैं जो कि एंटरप्रेन्योरशिप या फिर स्टार्टअप्स अपना शुरू करना चाहते हैं उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस देने की यहाँ पर बात हो रही है। इसकी ये 2016 में शुरू हुई थी, इसका इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी एमएसएमई है। 2016 में शुरू हुई थी। नेशनल स्मॉल इंडस्ट्री कोऑपरेशन जो है इसको इम्प्लीमेंट कर रहा है, ये इम्प्लीमेंटिंग बॉडी है। इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि जितने भी स्केड्यूल कास्ट और स्केड्यूल ट्राइब वाले जो लोग हैं जो कि अपना स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं उनको कहीं ना कहीं जो है फाइनेंशियल असिस्टेंस वगैरह प्रोवाइड करवाई जाए, राइट। चलिए आगे हम देखते हैं smart city mission. Smart city city mission, इसमें जो इंपॉर्टेंट अपडेट है जहां से क्वेश्चन आ सकता है वो है ये, मैंने अंडरलाइन कर दिया है कि इसकी ना डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है, जून 2024 कर दिया गया है, ठीक है। ये स्मार्ट सिटी है तो महुआ से बिलोंग करती है, यानी union housing and urban affairs से बिलोंग करती है। 2015 में शुरू हुई थी, ठीक है। सो स्मार्ट सिटी का मतलब ये होता है कि एक एक ऐसी सिटी जहां पर बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर हो, better better health care facilities हो, इंटरनेट कनेक्टिविटी हो, तो सारी चीज़ें जो है बेटर हो, तब जाके हम उसको स्मार्ट सिटी बोलेंगे, ठीक है। इसका टारगेट ये है कि सौ सिटीज़ जो है वो बनानी है दो हज़ार उन्नीस से 2023 के बीच में, और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है ये, सोलह हज़ार करोड़ का इसमें जो है बजटरी आउटले है, ठीक है। अब यहाँ पर व्हाट इज स्मार्ट सिटी, ये अगेन आपके एग्जाम में फेज वन में शायद ना आए, बट फेज टू में आप यहाँ से कुछ पॉइंट्स उठा के लिख सकते हैं जो मैंने अभी अभी बताया है कि स्मार्ट सिटी सिटी आखिर हम बोलते किसको हैं। नेक्स्ट है जी विवाद से विश्वास स्कीम। अगेन एमएसएमई की एक स्कीम है। एमएसएमई की जितनी भी स्कीम्स है आप याद करके जाएंगे, बेशक ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से बिलोंग नहीं करता है, बट एमएसएमई पे सरकार जो है बहुत ज़्यादा पर्सनली ध्यान दे रही है, इसीलिए एमएसएमई की स्कीम जो है इंपॉर्टेंट हो जाती है आपके फेज वन, फेज टू और इंटरव्यू के लिए भी, ठीक है। अच्छा, ये सारी स्कीम जो है ना फेज टू के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ये मत समझिएगा सिर्फ नौ तारीख के लिए इंपॉर्टेंट है, तीस तारीख के लिए भी इंपॉर्टेंट है। फेज टू में भी आपके ईएसआई में बहुत सारी स्कीम्स आती है ना, ये आ सकती हैं, राइट। चलिए, सो 2023 में ही ये लॉन्च हुआ है, इसमें जो है ये बजट में अनाउंस किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस द्वारा। यहाँ पर आ, विवाद से विश्वास जो है रिलीफ देने के लिए, एमएसएमई सेक्टर को रिलीफ देने के लिए ये शुरू की गई थी। यहाँ पर एग्जैक्टली क्या होता है कि यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। अच्छा, ये जो अब यहाँ पर बोल्ड में है ना, ये आप जरूर पढ़ के जाएंगे। To provide relief to micro and small medium enterprises during Covid. Covid के बाद तक अभी भी उनको रिलीफ देने का ये काम चल रहा है। By refunding their performance security, उनकी परफॉर्मेंस सिक्योरिटी रिफंड करके, यानी उनको जो है वो पैसा देके उनकी बिड सिक्योरिटीज, उनका लिक्विडेटेड डैमेज जो फोर्टिफाई किया गया है या फिर जो भी पैसा उनका काटा गया है, ये सारी चीज़ें उनको वापस दे दी जाएंगी और इस तरीके से उनकी मदद की जाएगी, ठीक है। The scheme aims to ease the financial burden, तो फाइनेंशियल बर्डन को कम करने के लिए एमएसएमई सेक्टर पे इसमें मदद की जाएगी और यहाँ पर रिटर्न किया जाएगा उनका 95% फोर्टिफाइड बिड फ़ी या फिर परफॉर्मेंस सिक्योरिटी को उनको वापस कर दिया जाएगा। विवाद से विश्वास स्कीम जो है वो आई थी जी सत्रह अप्रैल 2023 में और उसका जो डेडलाइन है क्लेम सबमिट करने का, अगर आप जो है अपना क्लेम जो है यहाँ पर डालना चाहते हैं तो ये तीस जून 2023 तक का इसका लास्ट डेट था। ठीक है एमएसएमई इंडस्ट्री यहाँ पर बेनिफिशरीज इसके ये हैं। सो यहाँ पर एग्जैक्टली वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं क्या क्या चीज़ें आपको रिफंड करी जाएँगी राइट और किस तरीके से तो रिफंड करके यहाँ पर आपकी हेल्प की जाएगी। Next FAME India FAME India basically होता है आपका किस चीज़ के लिए? जो भी आपके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं, ठीक है? Faster adoption of manufacturing of electric vehicle electric vehicle का मैन्युफैक्चरिंग के लिए फेम इंडिया स्कीम जो है यहाँ पर आई है। हाल ही में next phase of primary subsidy scheme for electric vehicles आया है। फेम इंडिया के अंडर जो है ये है तो इसीलिए ये न्यूज़ में है। अच्छा only if the fund allocated remain unused यानी जो अभी जो फंड इसको एलोकेट किया गया है, अगर वो यूज़ नहीं हुआ, तभी जो है आगे इसमें पैसा लगाया जाएगा, यानी आगे जो है इसको कंटिन्यू किया जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ़ हैवी इंडस्ट्री से बिलोंग करता है 2015 में शुरू हुआ था। ठीक है? ओके सो अगेन किस चीज़ के लिए इसमें ना जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, उनको इंसेंटिवाइज किया जाएगा, उन लोगों को इंसेंटिवाइज किया जाएगा। इतना हमें याद रखना है राइट इसका बजटरी एलोकेशन दस हज़ार करोड़ है। Nothing more than that FAME India किस चीज़ के बारे में है? ओवरऑल आपको ये पता होना चाहिए। अब इसके फ़ायदे गिनवाने की मुझे ज़रूरत नहीं है। इलेक्ट्रिक व्हीकल के क्या फ़ायदे होते हैं? पोल्यूशन कम होता है इको फ्रेंडली होता है, सस्ता होता है, ये सारी चीज़ें होती है ना? रिन्यूएबल एनर्जी का एक बहुत अच्छा सोर्स होता है। रिन्यूएबल एनर्जी को हम वैसे ही प्रमोट कर रहे हैं। तो ये फ़ायदे तो मुझे नहीं लगता मुझे गिनवाने की ज़रूरत भी है आपको। राइट नेक्स्ट है Khelo India scheme Khelo India scheme again हाल ही में लॉन्च हुआ है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2002 2022 का। ठीक है, ये थर्ड एडिशन है, मई और जून से लेके जो है ये पूरा रहा है। Ministry of youth affairs and sports इसमें इन्वॉल्व है। और ये 2018 में जो है शुरू हुआ था। इसमें जो है स्पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए, टैलेंट को डेवलप करने के लिए, इंप्रूव करने के लिए, ढूँढने के लिए, है ना, और और पूरा हमारा फिट इंडिया मूवमेंट जो है उसको एनकरेज करने के लिए ये सारी चीज़ें जो हैं की गई हैं। इसमें अलग अलग स्कीम्स को मर्ज किया गया है, जैसे राजीव गांधी खेल अभियान, अर्बन स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम और national sports talent search scheme, इनको मर्ज करके ये एक खेलो इंडिया स्कीम लाई गई है। ठीक है, इसके बहुत सारे अलग अलग बेनिफिट्स हैं क्योंकि इसमें फाइनेंशियल एड मिलता है पाँच लाख रुपए का एनुअली आठ साल के लिए, और उसके साथ साथ इसके अलावा यहाँ पर 20 मिलियन चिल्ड्रन जो कि 10 से 18 साल तक के हैं वो पार्टिसिपेट करेंगे नेशनल फिजिकल फिटनेस कैंपेन में। ठीक है जी, नेक्स्ट है national mission for clean mission Ganga, ये मैं करवा चुकी हूँ, अगेन मैं इसको रिपीट नहीं करूंगी। Namami Gange, clean mission for clean Ganga, ये सारी चीज़ें कि किस तरीके से जो है हम गंगा को क्लीन रखने का एक मुहिम जारी किया हुआ है और उस डायरेक्शन में हम क्या कुछ करते हैं, ये मैं अपने पार्ट वन में भी करवा चुकी हूँ, तो आप वहाँ से इसको ज़रूर देखेंगे। ठीक है, there is no point in repeating ना, पीएम गति शक्ति भी मैं करवा चुकी हूँ, बार बार कोई पॉइंट नहीं है कि मैं रिपीट करवा करवाऊँ इनको। ठीक है, mission life we have already done, Kisan credit card we have already done, ठीक है, तो ये स्कीम मैंने पार्ट वन में करवाई हुई है, आप जरूर देखिएगा। नेक्स्ट है project smart. Project smart basically यहाँ पर रेलवेज को जो है और डेवलप करने के लिए, मॉडर्नाइज करने के लिए। अभी भी आप जब रेलवे स्टेशन पे जाते हो तो आप देखते होंगे बैठने की जगह नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, पंखा नहीं है, बहुत सारी चीज़ें नहीं है। तो वो कहीं ना कहीं रेलवेज को जो है डेवलप करने के लिए यहाँ पर जापान की एक एजेंसी हमें इसमें हेल्प करने वाली है, तो ये याद रखेंगे। अगर कहीं भी जापान की एजेंसी या फिर वर्ल्ड बैंक इन्वॉल्व होता है किसी भी गवर्नमेंट स्कीम में, दैट बिकम्स इंपॉर्टेंट, वो इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। Ministry of housing and urban affairs, उसके साथ साथ मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज इसमें इन्वॉल्व है, और जापान का जो जी जीका जिसको हम बोलते हैं, जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी, ये इसमें इन्वॉल्व है प्रोजेक्ट स्मार्ट में, ठीक है। तो प्रोजेक्ट स्मार्ट हमें समझ आ गया कि क्या है। ये जो है यहाँ पर high speed rail station Sabarmati, Surat, Virar, Thane जो है यहाँ पर ये आ, सारी चीज़ें डेवलप की जाएंगी। उसके साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं seminars and field visit to prepare station area development plans. तो आप ये भी देख सकते हैं कि किस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ गुजरात और महाराष्ट्र और जीका जो है ऑर्गेनाइज कर रही हैं अलग अलग सेमिनार्स दिल्ली, अहमदाबाद, मुंबई में, ताकि प्रोजेक्ट स्मार्ट को जो है अचीव किया जा सके। नेक्स्ट है project cheetah. Again we are not doing this क्योंकि हम दस बार कर चुके हैं किस तरीके से हम चीता लेकर आ रहे हैं, हमारे यहाँ एक्सटेंड हो चुका है, हम कूनो पालपुर नेशनल पार्क जो कि मध्य प्रदेश में हम उसमें लेकर आ रहे हैं। नेक्स्ट प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। अब जितनी भी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की जो स्कीम है मैं वो पार्ट वन में करवा चुकी हूँ। अटल पेंशन, सुरक्षा बीमा, वाया वंदना, मैत्री मैत्री वंदना, बहुत सारी स्कीम जो हैं पार्ट वन में मैं करवा चुकी हूँ, ठीक है। तो यहाँ से आपका रिविजन हो जाएगा, बट अगर आप पार्ट वन में करना चाहें तो वहाँ से भी आप कर सकते हैं। बहुत सारी स्कीम्स के अभी आठ साल पूरे हुए हैं, इसलिए बहुत सारी स्कीम्स जो हैं न्यूज़ में है। तो इनमें से क्या स्कीम, इनमें से पता है क्या क्वेश्चंस आते हैं। अगर कोई करंट पार्ट है वो वो क्वेश्चन में आता है, दूसरा आप कौन कौन एलिजिबल है वो क्वेश्चन में आता है, इन स्कीम्स में क्या क्या जो भी इंटरेस्ट कम देना पड़ता है या जो भी इसके जो फायदे वगैरह हैं वो आते हैं। मिनिस्ट्री पूछी जाती है, एलिजिबल कौन कौन है, ठीक है, इनमें क्या क्या रिस्क कवरेज होता है कि दो लाख रुपए बहुत सारे में एक्सीडेंट का कवर मिलता है, ये सारी चीज़ें जो है पूछी जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है पोषण भी पढ़ाई भी कैंपेन। पोषण भी पढ़ाई भी इसके इससे ही पता चल रहा है, जैसे मिड डे मील जैसा है पोषण भी पढ़ाई भी, ठीक है, कि जी आपको न्यूट्रिशन भी मिलेगा और आपको पढ़ाई भी मिलेगी। तो हाल ही में women and child development minister जो हमारी स्मृति ईरानी है, उन्होंने पोषण भी पढ़ाई भी लॉन्च किया है, जिसका मकसद ये है कि हम जो चौदह लाख, ओके माफ़ कीजिएगा, हमारे यहाँ पर चौदह लाख जो आंगनवाड़ी सेंटर्स है प्री स्कूल में, वो ऑफर करेंगी अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन और उनका खाने पीने का भी ध्यान रखेंगी, ठीक है। सो ये यहाँ पर है। तो बेसिकली यहाँ पर age group up to six years उन बच्चों पर जो है ध्यान दिया जाएगा, पर्टिकुलरली ध्यान दिया जाएगा। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को कैसे हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं उस पर भी ध्यान दिया जाएगा। आंगनवाड़ी वर्कर्स को रीब्रांड किया जाएगा, उनको बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी, उनको अलग अलग अच्छा क्रेच फैसिलिटीज़ भी देंगी, जैसे जब मम्मी पापा वर्किंग होते हैं, उनके छोटे बच्चे होते हैं तो वो क्रेच में डाल जाते हैं, ठीक है, तो क्रेच फैसिलिटीज़ भी दी जाएंगी, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हैं।
राइट। ओके, सो आंगनवाड़ी पर स्पेशली जो है यहाँ पर ध्यान दिया जाएगा ताकि स्पेशली जो न्यू मदर्स या फिर चिल्ड्रन होते हैं below six years of age उनमें uh, जो है uh, एक हेल्थ केयर हम बेटर कर सके, राइट। चलिए अब ओके, हाँ, इससे हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं वो भी हमारा बेटर होगा, ठीक है। और ये हम कर क्यों रहे हैं, क्योंकि आपको पता है, ऐसा कहते हैं ना कि जितना माइंड हमारा डेवलप होता है वो हमारा बचपन में ही हो जाता है। इट इज़ करेक्ट, 85% हमारा जो दिमाग है वो बचपन में ही डेवलप हो जाता है। तो बचपन में जो केयर मिलनी चाहिए वो बहुत अच्छी मिलनी चाहिए, क्योंकि उससे जो है हमारा पूरा ज़िंदगी, फिर पूरी ज़िंदगी जो है वो डिपेंड करती है। नेक्स्ट, खादी ग्राम उद्योग विकास योजना, यहाँ पर एम्पावरमेंट करने की बात करी जा रही है रूरल इंडिया को थ्रू खादी। सो, यहाँ पर इस स्कीम में क्या हो रहा है कि इस स्कीम में जो है अमालगमेशन यानी मिला देना, जब दो स्कीम्स को जोड़ दिया जाए, खादी विकास योजना और ग्राम उद्योग विकास योजना को जो है जोड़ा गया है एक खादी ग्राम उद्योग विकास योजना बनाने के लिए। इसका क्या ऑब्जेक्टिव है? ऑब्जेक्टिव ये है जी कि जितने भी गांव में लोगों के पास नौकरियां नहीं हैं उनको नौकरियां दिलानी है, खादी इंडस्ट्रीज को हमने और स्ट्रेंथन करना है और कहीं ना कहीं खादी क्लोथ्स को प्रमोट करना है, ठीक है। सो ये एक जो है इसका मेजर उद्देश्य है। ये 2019 में आई थी खादी, इसने जो है cabinet committee on economic affairs से जो है यहाँ पर अप्रूवल लिया है। इसके साथ साथ यहाँ पर केवीआईसी जो है खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज जो होता है, Khadi and village industry commission, वो भी यहाँ पर जो है has manage both the schemes over the years. तो ये केवीआईसी इसको पूरा मैनेज करने का काम करता है, ठीक है जी। उसके साथ साथ यहाँ पर KVIC historically consist of, यहाँ पर क्या क्या होता है, market promotion and development, interest subsidy वाली चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो होती है, तो बेसिकली खादी पर ध्यान दिया जा रहा है और एम्प्लॉयमेंट पर, दो चीज़ों पर मेजर ध्यान यहाँ पर दिया जा रहा है, ठीक है। और उसके साथ साथ खादी इंडस्ट्री में एंटरप्रेन्योरशिप कैसे हम सपोर्ट प्रमोट कर सकते हैं, उस चीज़ पर भी यहाँ पर ध्यान दिया जा रहा है। I hope इसका ऑब्जेक्टिव क्लियर है, उतना ही आएगा। TOPS is not a important scheme, आप स्किप कर सकते हो, uh, पीछे किसी एग्जाम में पूछी भी नहीं गई है। कैच द रेन कैंपेन, इसके नाम से ही पता चल रहा है कैच द रेन कैंपेन यानी रेन को कैच करो। पहले ऐसा होता था ना कि हम छतों पे ऐसे स्कूल्स में हमारे टीचर्स मॉडल बनवाते थे कि वाटर कंजर्वेशन, वाटर हार्वेस्टिंग पे मॉडल बना के लाओ, तब हम अपने छत पे कुछ ऐसे रखते थे कि अच्छा बारिश होगी तो इसमें इकट्ठी हो जाएगी, या फिर ऐसे पाइप लगाते थे छत से नीचे, फिर नीचे आ, कुछ रख देते थे ताकि बारिश का पानी उसमें इकट्ठा हो जाए। तो एग्जैक्टली वही ये स्कीम है कैच द रेन कैंपेन की जो बारिश का पानी आ रहा है उसको कंजर्व करना है, उसको कैच करना है हमने, उसके लिए यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है। सो यहाँ पर जल शक्ति का ये जो है एक अभियान है जिसके तहत यहाँ पर वाटर कंजर्वेशन और पानी को जो है कैसे कंजर्व कर सकते हैं, बारिश के पानी को कैसे जो है वो कर सकते हैं, कंजर्व कर सकते हैं, उसकी यहाँ पर बात हो रही है। यहाँ पर इसको इम्प्लीमेंट करेगा नेशनल वाटर मिशन जो कि मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर आता है, ठीक है। इसमें वाटर हार्वेस्टिंग हम कैसे कर सकते हैं, रूफ टॉप पिट्स वगैरह बना के ऐसे गड्ढे खोद के उसमें पानी इकट्ठा हो जाता है, छतों पे कुछ हम लगा देते हैं जिसमें पानी इकट्ठा हो जाता है। तो वाटर कंजर्वेशन और उसके साथ साथ वाटर हार्वेस्टिंग की यहाँ पर बात की जा रही है, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति इसमें इन्वॉल्व है, राइट। चलिए नेक्स्ट है नेशनल पेंशन सिस्टम।
ओके, सो ये भी मैं आपको करवा चुकी हूँ नेशनल पेंशन सिस्टम, आप उस वाली वीडियो से देखिएगा नेशनल पेंशन सिस्टम। और बहुत सारा बहुत सारा विवाद में भी था ये, तो आ सकता है। नेक्स्ट है युवा प्रतिभा। युवा प्रतिभा जो है हाल ही में पूसा ने लॉन्च किया है युवा प्रतिभा कलनरी टैलेंट हंट। तो यहाँ पर जितना भी आ, इंडिया का रिच कलनरी हेरिटेज है तो उसको जो है शोकेस करना है। तो बेसिकली जितनी भी आ, ए, बहुत सारी ऐसी अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं जिसकी रेसिपीज़ जो है आप बोल सकते हो, आ, वो हम भूल चुके हैं, ठीक है। सो यंग शेफ्स को हमें इसमें इन्वॉल्व करना है ताकि वो सारी चीज़ों चीज़ों को हम वापस लेके आ सके। ऑल्सो जब खाने की बात हो रही है तो हम मिलेट्स को कैसे भूल सकते हैं। राइस और वीट से भी ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है आपके जो मिलेट्स होते हैं जिसमें ज्वार बाजरा ज्वार बाजरा रागी वगैरह आते हैं, तो हम उसको कैसे भूल सकते हैं। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स हम मना रहे हैं 2023 को। सो ये हमें याद रखना है कि इस इस मौके पर जो है हम ये लेकर आ रहे हैं, ठीक है। इसमें एनरोल करने का वो बोला हुआ है। अगेन इसमें जो है रिवॉर्ड्स और रिकग्निशन भी मिला मिलाया जाएगा जो भी यंग शेफ्स वगैरह हैं जिन्होंने ऐसे चीज़ें करी है, तो फर्स्ट प्राइज़ जो है यहाँ पर दिया जाएगा, सेकंड प्राइज़, थर्ड प्राइज़ ऐसे भी आपको यहाँ पर दिया जाएगा, ठीक है। और जब मैं मिलेट्स की बात करती हूँ तो मिलेट्स को कैसे हमने प्रमोट करना है, उनकी न्यूट्रिशन क्वालिटी को कैसे हमने प्रमोट करना है, ये सारी बातें हैं। नेक्स्ट बात है पीएम केयर्स फंड। अगेन बहुत पुराना हो गया है पीएम केयर्स, आपको याद होना चाहिए बट कि किस चीज़ के लिए था। कोविड में जो है ये हमने बनाया था लोगों की हेल्प करने के लिए। तो एक ऑफिशियल्स के अकॉर्डिंग पीएम केयर फंड ने रिसीव किया है five three five point four four crore foreign donation over the past three years. जब से ये बना है इतना जो है इसने डोनेशन ये अचीव किया है। 2020 में जो है ये आया था, 2020 में ही आएगा, आपको पता है कोविड के टाइम पे आया था पीएम केयर्स फंड, लोगों की सहायता करने के लिए, लोगों की हेल्प करने के लिए एक पब्लिक चैरिटेबल फंड था ये, ठीक है। और विवाद में इसलिए था क्योंकि बहुत सारे लोगों ने आरटीआई फाइल की थी कि कहाँ से पैसा आ रहा है, कितना पैसा आ रहा है, हमें सब रिकॉर्ड चाहिए, बट वो लोग नहीं दे रहे थे, तो इसलिए बहुत ज़्यादा विवाद में भी था, राइट। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं ईएसआई स्कीम की। सो, एक यहाँ पर एक डेटा के हिसाब से, डेटा ईएसआईसी का ही डेटा मार्च 2023 का, उन्होंने विटनेस किया है कि एडिशन हुआ है 17.31 लाख नए एम्प्लॉयज़ का, इसीलिए ये न्यूज़ में भी है। सो, यहाँ पर ये जो ग्रोथ हुई है एम्प्लॉयमेंट की is accompanied by registration of approximately 19,000 नए एस्टैब्लिशमेंट, जो कि लेकर आता है इन एस्टैब्लिशमेंट को अंडर सोशल सिक्योरिटी कवरेज किस चीज का, of ESIC, employment employ state insurance corporation, ठीक है। ये एक तरीके का क्या है, ये एक तरीके का कॉम्प्रिहेंसिव सोशल सिस्टम है जो कि सोशो इकोनॉमिक प्रोटेक्शन जितने भी वर्कर्स हैं उनकी मदद करने के लिए करता है। ये employ employ state insurance act 1949 के तहत इस्टेब्लिश किया गया था। इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं उनका जो भी है उनका मैटरनिटी बेनिफिट्स या फिर अगर वो बीमार हो जाते हैं या फिर डिसेबल हो जाते हैं तो उनके उस हक को जो है मेंटेन करके रखना है। इसका स्कोप जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये एप्लीकेबल है अलग अलग टाइप के एस्टैब्लिशमेंट से, इंक्लूडिंग यानी फैक्ट्रीज में जो लोग काम करते हैं, रोड ट्रांसपोर्टेशन में, होटल्स में, रेस्टोरेंट्स में, सिनेमा में, न्यूज़पेपर, ठीक है। सो हाउएवर कुछ स्टेट्स में द थ्रेशोल्ड लिमिट कवरेज की जो है वो सिर्फ 20 एम्प्लॉयज तक ही लिमिटेड है। ईएसआई कॉर्पोरेशन ने डिसाइड किया है कि वो रेज करेंगे wage ceiling wage ceiling for coverage of employees under ESI Act पंद्रह हजार से इक्कीस हजार तक। प-, 2015 की अगर मैं बात करूं, फ्रॉम 2015 जो ये बेनिफिट है ईएसआई स्कीम के तहत इसको बढ़ा दिया गया है to the workers employed on construction sites in areas जहां पर ईएसआई स्कीम जो है इंप्लीमेंटेड है, ठीक है। करंटली ईएसआई स्कीम 611 डिस्ट्रिक्ट्स में employ, I mean to say, notified है। अगर मैं बात करूं फाइनेंसिंग की, तो यहाँ पर जितने भी, uh, फंडिंग होती है इस स्कीम में, वो कहाँ से इसमें पैसा आता है, जो एम्प्लॉयर होता है और एम्प्लॉय होते हैं, दोनों इसमें पैसा डालते हैं। एम्प्लॉयर का कॉन्ट्रीब्यूशन है 4.75% of the wages payable to the employees, जबकि एम्प्लॉयज का कंट्रीब्यूशन है 1.75% उनकी जितनी भी तनख्वाह है उसका, ठीक है। सो इनमें से किसी भी पॉइंट में आपका क्वेश्चन आ सकता है। स्वामी फंड हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा है, Jal Jeevan Mission we have already done, ठीक है, okay. Mission Amrit Sarovar, Amrit Sarovar again, Amrit Sarovar आ, का मतलब यही है कि किस तरीके से अमृत सरोवर, यानी आप देख सकते हो यहाँ पर भी वाटर बॉडीज को कैसे हमने रिजुविनेट करना है, वाटर बॉडीज जो सूख गई हैं या फिर जो खराब हो गई हैं उनको कैसे हमने वापस लेकर आना है। अब क्योंकि ये है तो यहाँ पर जो है बात हो रही है कि ये अमृत सरोवर मिशन जो है 2022 में ये लॉन्च हुआ था कि रिजुविनेट करना है 75 वाटर बॉडीज़ को अलग-अलग एरियाज में। तो यहाँ पर ये हमें याद रखना है। बिसाग जो है इसका टेक्निकल पार्टनर है Bhaskaracharya National Institute for Space Application and Geo Informatics, तो ये भी आपके क्वेश्चन में आ सकता है, ठीक है। ये एस्टिमेट किया जा रहा किया जा रहा है कि पचास हजार अमृत सरोवर जो है प्लान किए जा रहे हैं, सरोवर प्लान किए जा रहे हैं, ठीक है, 2023 में कंस्ट्रक्ट वगैरह करवाने के लिए, right. Okay, again PLI scheme के बारे में है, सिर्फ आप बजट देखिएगा, कॉन्सेप्ट सेम है। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना वी हैव डन कि कैसे फिशरीज सेक्टर के लिए किया गया है। नेक्स्ट है मिनिस्ट्री ऑफ आयुष और Ministry of Health and Family Welfare ने कोलैबोरेट किया है इंटीग्रेटिव हेल्थ के लिए। इंटीग्रेटिव क्या होता है, देखिए आपको पता है कि एलोपैथिक मेडिसिन जो हैं, यानी जो अंग्रेजी दवाइयाँ जिसको हम बोलते हैं, वो तो हमारे यहाँ पर है ही, ठीक है, वो तो हमारे यहाँ पर है ही, बट उनके साथ हमें मिनिस्ट्री ऑफ आयुष जो है, Ministry of Ayush, give me few minutes, मैं आपके सारे डाउट्स लूंगी, दस मिनट का लास्ट में टॉक शो रखेंगे, थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, ठीक है।
ओके, सो आयुष यानी आयुर्वेदिक मेडिसिन को और एलोपैथिक मेडिसिन को जो है इकट्ठा हमने लेकर आना है ताकि बेटर ट्रीटमेंट दिया जा सके। ये इस स्कीम का मतलब है, इसीलिए मिनिस्ट्री ऑफ आयुष और हेल्थ मिनिस्ट्री यहाँ पर इन्वॉल्व है, ठीक है। इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। नाम होता है नेशनल आयुष मिशन, ठीक है। मैंने यहाँ पर अंडरलाइन भी कर दिया है कि बेस्ट हेल्थ प्रैक्टिसेस हम जो है अपना सके। नेक्स्ट है जी 75-25 इनिशिएटिव, 75-25 इनिशिएटिव, ये क्या है? तो ये बेसिकली ये है कि 75 मिलियन इंडिविजुअल्स जो कि सब सफ़र कर रहे हैं हाइपरटेंशन से और डायबिटीज से, वो उनको जो है हमने कहीं ना कहीं स्क्रीनिंग और केयर प्रोवाइड करनी है 2025 तक। तो 75 मिलियन 2025, इसीलिए है ये सेवेंटी टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है। बीमारी क्या है? हाइपरटेंशन, ठीक है, टेंशन का जो रोग होता है, ठीक है जी। तो इतना हम याद रखेंगे कि ये किस चीज़ के बारे में है। इसका थोड़ा सा और देख लेते हैं। ये 2023 में ही ministry of health and family द्वारा जो है लॉन्च किया गया है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Okay, L R S again I have done, we have done so many times. Life ये फिर से आ गया है। अब देखो रिपीट तो होती हैं यहाँ पर स्कीम्स, मैंने बताया, रीजन भी बता दिया मैंने आपका। अब बात करते हैं एनईपी सारथी। एनईपी यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। सारथी क्या है? सारथी, अच्छा एनईपी से मतलब समझ आ गया तो सार एनईपी सारथी का भी मतलब समझ आ गया होगा कि जी कुछ ना कुछ तो एजुकेशन से ही रिलेटेड है। तो यहाँ पर जितने भी एनईपी सारथी, सारथी यहाँ पर किसी को एक डेजिग्नेट किया गया है, किसी को ये उपाधि दी गई है। किसको उपाधि दी गई है? यहाँ पर स्टूडेंट एम्बेसडर एकेडमिक रिफॉर्म्स के लिए, ताकि ट्रांसफॉर्म कर सके वो लोग हायर एजुकेशन को इंडिया में, ठीक है, और है ना, तो उनको जो है सारथी बनाया जाएगा। तो यहाँ पर यहाँ पर जो है हायर एजुकेशन जो है नॉमिनेट करेंगे तीन बच्चों को अपने अपने इंस्टीट्यूशन से, जिनको हम सारथी बोलेंगे, जो आगे अवेयरनेस और प्रमोशन का काम करेंगे ताकि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के जितने भी चीज़ें हैं उनको एम्पावर किया जा सके, ठीक है। आगे हम देखते हैं नमामि गंगे रिपीट हुआ है फिर से, अभी अभी हमने देखा था। Okay, digital India programme, national e Vidhan application. तो विधानसभा का नाम सुना है आपने? तो उसमें जो है अब अब तक जो है मैनुअली सारी काम, सारी चीज़ें होती थी, वहाँ पर भी हम डिजिटाइजेशन लाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी जो भी चीज़ें वहाँ पर हो रही हैं वो अगर हम मैनुअली कर सकते हैं तो हम वहाँ पर करेंगे। ओके, लास्ट में बताऊंगी पीडीएफ कहाँ मिलेगा आपको, लास्ट तक रुकना पड़ेगा, वरना बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो लेक्चर में सुनते नहीं हैं, फिर एंड में मुझसे पूछते रहेंगे पीडीएफ नहीं मिला, आपने तो पीडीएफ दिया ही नहीं। So there was this student, मैं ये बताना चाहती हूँ, देयर वाज दिस स्टूडेंट जिन्होंने मुझे यूट्यूब uh, पर मैसेज किया कमेंट सेक्शन में। उन्होंने मुझे बोला कि अगर अगर पीडीएफ देने ही नहीं होती तो बोलती क्यों हूँ, ऐसा बोला उसने मुझे, ठीक है। I don't want to name that person. छः महीने का जो पिछली बार मैंने current sorry government schemes करवाया था, जिसकी पीडीएफ मैंने उसी दिन दे दी थी, लेक्चर के तुरंत बाद दे दी थी। I am sure आप इस चीज़ से अग्री करेंगे, है ना। अब कुछ बच्चे पहुंच नहीं पाते हैं टेलीग्राम तक या उनको मिल नहीं पाता है, बट आप ऐसी चीज़ें ना बोला करें, क्योंकि जो मैं बोलती हूँ वो मैं डिलीवर ज़रूर करती हूँ। आज भी अगर मैं बोल रही हूँ so please stay with me, ताकि आपको पता चल सके कि कहाँ पर पीडीएफ है, है ना। वो कमेंट करना बहुत आसान होता है, आपका ना चेहरा दिख रहा है, मैं आपको जानती नहीं हूँ, it's very easy to comment, है ना। Anyways, so digital India programme and leave it. Digital India programme, national e Vidhan application, तो uh, हमने देख लिया। तो जितनी भी पेपर बेस्ड ऑपरेशंस हमारे होते हैं, जितने भी पेपर बेस्ड ऑपरेशंस हमारे होते हैं, उनको जो है हमने स्टेट लेजिस्लेचर्स में डिजिटली वो जो है करना है, ये इसका मकसद है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एफपीओस की। अगेन मैंने आपको जो है ये बता दिया है, कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। FPOs basically farmers producer organisations होते हैं। Karma Yogi is not important for your exam. Okay, imprint very important, imprint important है, ध्यान से सुनेंगे हम। इम्प्रिंट इम्प्रिंट <clears throat> यानी impacting research innovation and technology. तो यहाँ पर रिसर्च और इनोवेशन को जो भी है हमारे कंट्री में उसको स्ट्रेंथन करने की बात की जा रही है, ठीक है, ताकि फॉरेन टेक्नोलॉजीज पर, यानी कि जी हमारे यहाँ पर जो टेक्नोलॉजी है हम उसी को स्ट्रॉन्ग बना लेते हैं, ताकि हमें हमें यहाँ पर जो है हमें यहाँ पर जो है टेक्नोलॉजीज बाहर से नहीं लेनी पड़े। अब हम बहुत सारी टेक्नोलॉजीज यूएस से लेते हैं, फ्रांस से लेते हैं, यूरोप से लेते हैं, वो टेक्नोलॉजीज हमें बाहर से ना लेनी पड़े, हम यहीं पर ही अपने इनोवेशन, रिसर्च, साइंस फील्ड में जो है इम्प्रूवमेंट करके यहीं से अगर हम टेक्नोलॉजीज अगर अपनी इम्प्रूव कर सकते हैं, तो ये है इम्प्रिंट टेक्नोलॉजी के तहत। अब यहाँ पर इतना टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी हो रहा है, तो यहाँ पर जो है अच्छा, यहाँ पर जो है ये जो इम्प्रिंट है ये एक जॉइंट इनिशिएटिव है आईआईटीज और आईआईएससी का, तो ये भी हम याद रखेंगे। I hope इसका मतलब आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अटल भूजल योजना मैं आपको करवा चुकी हूँ, कैसे ग्राउंड वाटर को कंजर्व करने की यहाँ पर हम बात करते हैं। तेलंगाना ने 100% कवरेज जो है अचीव कर लिया है प्रधानमंत्री जनधन योजना का, जो मैं आपको करवा चुकी हूँ। एक फाइनेंशियल इंक्लूसिव इंक्लूजन की स्कीम है कि जी बैंकिंग की सुविधा सब तक पहुंचनी चाहिए। तेलंगाना याद रखिएगा, ये आ सकता है कि कौन से स्टेट ने अभी हाल ही में हंड्रेड परसेंट अचीव किया है। नेक्स्ट, स्मॉल सेविंग स्कीम में एक छोटा सा चेंज हुआ है। स्मॉल सेविंग स्कीम मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, चेंज मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पर इनकम प्रूफ लगेगा, अब मैंडेटरी हो गया है for ten lakh investment, for rupees ten lakh का अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है स्मॉल सेविंग स्कीम में, तो अब आपका इनकम प्रूफ जो है वो मैंडेटरी हो गया है अटैच करना। ये एक नया वो है, इसमें वो आया है, प्रावधान आया है, ताकि किसी भी तरीके की मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग को प्रिवेंट किया जा सके, ठीक है। स्मॉल सेविंग स्कीम्स बड़ी आकर्षित होती हैं और बहुत ज़्यादा न्यूज़ में भी होती हैं, क्योंकि आपको पता है ये बाकी नॉर्मल स्कीम से थोड़ा एक्स्ट्रा इंटरेस्ट जो है वो प्रोवाइड करती हैं। एग्जाम्पल इसके बहुत सारे हैं, जैसे national saving certificate, Sukanya Samriddhi वगैरह वगैरह, ठीक है। इसका एक और बेनिफिट है कि यहाँ पर the scheme provides with tax benefit under section 80C of Income Tax Act, जहां पर टैक्स uh, बेनिफिट्स भी इसको यहाँ पर हमें मिलते हैं, ठीक है। Let me see if we have anything else. Ji, mission innovation very important, PYQ में पूछा गया है ये मिशन इनोवेशन, एक बार इस इससे सवाल आ गया था, फिर से आ सकता है। अब देखो नाम से ही पता चल रहा है इनोवेशन, यानी कुछ इनोवेट करने की बात की जा रही है, ठीक है। सो, यहाँ पर आ, इंडिया जो है फोर्टीन्थ क्लीन एनर्जी मिनिस्टीरियल और आठवीं मिशन इनोवेशन मीटिंग जो गोवा में चलेगी जुलाई में, ठीक है, उसमें जो है हम लोग उसको होस्ट करेंगे। ये जी ट्वेंटी के लाइन पर चलेगी ताकि हम क्लीन एनर्जी को प्रमोट कर सके। तो यहाँ पर किस चीज़ में इनोवेशन की बात की जा रही है कि जी हम ऐसे इनोवेशंस जो हैं अपने कंट्री में लेकर आएँ और जो है अलग अलग कंट्रीज़ के साथ मिलकर जो है लेकर आए, जिससे क्लीन एनर्जी का एक रेवोल्यूशन हम अपने देश में ला सके, जिससे हमने Paris agreement, Paris climate change में जो प्रोमिसेस किए थे उसको पूरा कर सके, और नेट जीरो एमिशंस के जो हमने प्रोमिसेस किए थे COP26 में जो कि यूके ग्लासगो में हुआ था उसको हम पूरा कर सके। सो एमआई जो है ये इंपॉर्टेंट है, mission innovation is very important, PYQ में पूछा गया है, रिपीट हो सकता है, राइट। चलिए जल्दी से अपने आप डाउट्स आप पोस्ट कर दीजिए प्लीज, जो भी आपके डाउट्स हैं मैं आपको जो है यहाँ पर दिखाना चाहती हूँ एक प्लेलिस्ट। ओके, प्लेलिस्ट से पहले एक और चीज़ हम देखेंगे। ओके, प्लेलिस्ट से पहले एक और चीज़ मैं यहाँ पर देख लेती हूँ। अगर आपको नहीं पता है मैं कहाँ पर आती हूँ, तो मैं आपको पढ़ाती हूँ adda247 regulatory bodies पर, ठीक है। और आ, आगे कुछ टाइम में जो है बहुत सारे आपके exams आने वाले हैं, ठीक है। सो आप सभी को मैं सजेस्ट करूंगी, और अभी ऑफर भी चला हुआ है कि अगर आपको बैंक महापैक लेना है जिसमें आपके IBPS के सारे exams, SBI, RBI, SEBI, SIDBI, NABARD, SO के सारे exams आते हैं, या फिर रेगुलेटरी महापैक लेना है जिसमें अभी नाबार्ड, सेबी ये जो exams आने वाले हैं ये सारे इन्वॉल्व हैं यहाँ पर। अगर मान लो आप बैंक महापैक लेते हैं जिसमें सेबी और नाबार्ड दोनों आते हैं, आपको सिर्फ इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद बाय now पर क्लिक करना है, जिसमें सारे ही फेजेस की तैयारी करवाई जाएगी। जब आप एक कोड यूज करेंगे which is Y674, ठीक है, Y674 ये कोड याद रखिएगा। जो भी आपको कोर्स लेना है इस कोर्स से आपको सब कुछ अफोर्डेबल करवा दिया जाएगा। इसको अप्लाई करिएगा और आपको जो है मिनिमम जो है रेट पर ये सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है।
अब रही बात पीडीएफ कहाँ मिलेगी, मैं अपना टेलीग्राम पिन करवा दूंगी एंड मैं ये पीडीएफ भी कमेंट सेक्शन में ही पिन कर दूंगी ताकि कोई दिक्कत ना हो। टेलीग्राम भी ज्वाइन करिएगा आगे फर्दर पीडीएफ्स के लिए, और ये पीडीएफ भी मैं पिन करवा दूंगी, ठीक है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स थे, राइट right? अगर आपको अब कोई भी डाउट है तो हाँ, सेबी लीगल की क्लासेस कल से शुरू हैं, current affairs की क्लासेस कल से शुरू है, मेरा पेड बैच कल से शुरू है चार से पाँच बजे, ठीक है। Yes Neha, it is enough. हाँ, वो थर्ड जुलाई था बट वो एक दिन किसी रीजन की वजह से पोस्टपोन करना पड़ा, अभी फोर्थ जुलाई से है, ठीक है। अक्षत गुप्ता, आपने कौन सा आरबीआई फेज वन टू इंटरव्यू, ठीक है, आप मुझे टेलीग्राम पर करिए। मेरे टेलीग्राम चैनल का नाम, okay I just tell you. और कोई डाउट हो तो पूछिए, अगर सेशन अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कैसा आपको सेशन लगा। बाकी मैं आ, तीन चार चीज़ें हैं जो मैं आपकी पिन करवा दूंगी, ठीक है। So please don't worry, pin करवा दूंगी मैं सारी चीज़ें। Pinky Yadav मैम, ठीक है, this P Y is Pinky Yadav, ठीक है। इसमें अड़तीस सौ से ज़्यादा, अड़तीस सौ उनतालीस सौ कुछ ऐसे मेंबर्स हैं। मेक श्योर आप ये वाला ग्रुप ही ज्वाइन करें, कोई और ग्रुप मत ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगी, कमेंट सेक्शन में शेयर कर दूंगी, मैं थोड़ा सा समय दीजिएगा, ठीक है, मैं करवा दूंगी, थोड़ा सा समय दीजिएगा। Same, <laughs> thank you so much. हाँ, कमेंट सेक्शन में भी मैं पिन करवा दूंगी। ये टेलीग्राम है, इनकेस अगर आपको मेरे साथ फर्दर कनेक्ट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। और आ, मैं आपको बता ही चुकी हूँ कि किसी भी चीज़ में, किसी भी पेड कोर्स में आपको मेरे साथ एनरोल होना है तो आप Y six seven four code जब यूज़ करेंगे तो आप एनरोल कर सकते हैं। मैक्सिमम डिस्काउंट आपको यहाँ से मिलेगा। अभी ई पी एफ ओ का एग्जाम हुआ था, उस पर भी मैं एक एनालिसिस लेकर आऊँगी, उसमें भी मेरे पेड कोर्सेज से ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन आए हैं। या एडाई का भी एग्जाम हुआ था, उसमें भी काफ़ी सारे क्वेश्चन आए हैं, तो आप एनरोल कर सकते हैं, राइट right? हाँ, G N current affairs by Pinky Yadav ma'am, ये है, ठीक है अंकिता। चलिए, आई I think अभी कोई किसी को डाउट नहीं है, राइट? ओके ओके then मुझे बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में कैसा लगा आपको सेशन। और पाँच तारीख को एक और मैराथन लेकर आ रही हूँ, ये मैं रिवील करूँगी, सरप्राइज है। कल की क्लास में ये मैं रिवील करूँगी कि किस चीज़ का मैराथन लेकर आ रही हूँ, बट मेक श्योर पाँच जुलाई को एक और मैराथन मैं लेकर आ रही हूँ current affairs का ही, सेम टाइम पर सेम चैनल पर। Thank you so much, have a wonderful time ahead. Revise करते रहिएगा।
और रवि रिवाइज ज़्यादा करिए, रिविजन में कमी है आपके, ठीक है, तो रिवाइज ज़्यादा से ज़्यादा करिए आप, आपके मॉक्स में डेफिनेटली मार्क्स इंप्रूव होंगे। Okay thank you. No no no, clerk नहीं करवाती मैं। Yes yes, thank you Danish. Chitra, ये मैंने नाम बता दिया है और पिन भी करवा दूँ मैं टेलीग्राम का लिंक, ठीक है। चलिए, all right then, thank you so much, have a wonderful time ahead, revise करिएगा, बाय बाय।